हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आत्म सुधार के बारे में कुछ जानकारी दे रही हूँ तो चलो मैं शुरू करती हूँ। जीवन में आत्म सुधार एक सकारात्मक सोच को दर्शाता है। कोई भी व्यक्ति यह कभी भी किसी भी अवस्था में कर सकता है। आत्मसुधार का आशय है अपने मन में व्याप्त दोषों को दूर कर सकारात्मक कार्यों के प्रति कार्यरत रहना। वस्तुतः संसार में कोई भी व्यक्ति पूर्ण नहीं है, पर यदि किसी व्यक्ति को पूर्णता का बोध होने लगे तो वही उसके पतन का कारण बनता है। एक सफल व्यक्ति सफलता के लिए प्रतिक्षण त्रुटियों से सीख लेने के लिए प्रतिबद्ध रहता है और सकारात्मक सोच को विचारों में स्थान देता है। कार्य के परिणाम की कमियों से सबक लेकर नई चुनौतियों के प्रति कार्यरत होकर और बदलाव के लिए तैयार रहकर आत्मसुधार हो सकता है। जीवन के जिस पड़ाव पर नकारात्मक विचारों का स्थान समाप्त हो जाए, वहीं से आत्मसुधार प्रारंभ होता है। जहाँ लोग सच्चाई को स्वीकार करके जीवन में कठिनाई के साथ बढ़ते हैं, वहीं से आत्मसुधार जन्म लेता है। आत्मसुधार के लिए पहला कदम है अपने आप को समझना और व्याप्त बुराई कमियों को जानना। जब तक मनुष्य स्वयं को सर्वश्रेष्ठ समझता रहेगा, तब तक वह आत्मसुधार नहीं कर सकता है। आत्ममंथन के द्वारा ही आत्मसुधार हो सकता है। हम अपनी गलतियों को समझकर उनसे सीख लेकर स्वयं को बेहतर बना सकते हैं। दूसरों से भी विचार विमर्श कर अपनी कमियों को दूर करने का उपाय जान सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमें हमारी कमियाँ, कमजोरियों के बारे में जानकारी ही नहीं होती है। ऐसी स्थिति में हम अपने परिवारजन और दोस्तों की मदद ले सकते हैं। अपनी कमियों पर सतत कार्य करने से ही आत्मसुधार हो सकता है। आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय भी सुधार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। स्वयं को परिस्थितियों के अनुरूप बनाकर बड़े से बड़ा लक्ष्य हासिल किया जा सकता है। धीरे धीरे बदलकर हम जीवन को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। यदि व्यक्ति आत्म सुधार के लिए तत्पर है तो उसे कोई भी आगे बढ़ने से नहीं रोक सकता। वह जीवन में एक दिन अवश्य सफल होता है। सफलता एक दिन का परिणाम नहीं, बल्कि कई वर्षों की तपस्या है, जिसे अथक प्रयासों से प्राप्त किया जा सकता है। आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।